सर्च ऑन यूटूब एगरी बाई मनोसर सस्क्राइब एंड प्रेज दा बेल आइकन हे गाइज आप सब कैसे हो आई होप सब बढ़िया होंगे तो आज के इस वीडियो में हमारा टोपिक रहेगा कि ओफलाइन है फोरम कैसे बरे जाते हैं देखिए गाइज हमारा ओफिसियल में मकसद तो एगरी कल्सर वालों को लेकर यह है लेकिन यहाँ पे ओल जितने भी कॉम्पिटिशन है उनमें ज्यादतर ओनलाइन होते हैं एप्लिकेशन फोरम लेकिन एगरी कल्सर वाले प्रोजे के उनको भी बताऊंगा तो अगर हमारी वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कर देना तो सबसे पहले बात करते हैं हम की जो एप्लिकेशन फोरम है वो जिस भी प्रोजेक्ट यह उस प्रोजेक्ट के साथ में दिया होता है उसके फोरम या पहले पीडियोफ में चल लेते हैं तो गाईज यह है पीडियोफ इस पीडियोफ के अंदर सबसे उपर ही उपर आप सभी को यहां पे लिखा हुए जो पकी नमबर वो उसके अंदर लिखने हो उसके बाद में सेकंड पे लिखा है कि पोस्ट अप्लाइड फूर आप जिस पी जैसे SRF, JRF, Field Assistant है उसका नम लिख देना है कि इस पोस्ट के लिए हम अप्लाइड कर रहे हैं उसके थार्ड नमबर पॉइंट पे आता है बात यह कि नेम इन ब्लोक लेटर यानि कि कैपिटल अक्सर में लिखना है आपको अपना नम है वो कैपिटल अक्सर में लिखना ह उसके बाद में अपने फादर का नम लिखना है फिर उसके बाद में आप मेल है या फीमेल है वो आप है लिख देना है कि जैसे मेल है तो मेल लिख देना उसके बाद में 6 पे यहां पे contact नमबर पुछे हैं तो contact नमबर अपने यहां पे लिख दीजिए गईज यहां पे यह फोरम है वो पहले आप सभी को प्रेंट निकलवाना है प्रेंट निकलवाने के बाद में आप सभी को ये फोरम अपने हाथ से बरना है उसमें बेनिफिट ज्यादा ये होता है कि अपने हाथ से बरा होता है उसमें मिश्टेकिंग बहुत कम होती है और अपने हिसाब से कलियर भड़ लेते हैं उसके बाद में contact number है यहां पर email लिखा है तो email की जिगह आप Gmail भी लिख सकते हैं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है यहां पर अपनी एक photo भी लगानी जुरूरी है उस photo पर अपना self-attested जुरूर कर दें और उसके बाद में यहां पर आपका address पुछा है 8 और 9 दोनों number में तो आप सभी address है वो अपना fulfill कर देना है अपने pin code है अपने area के है जैसे अलग लग है अलग लग अरिया के जैसे 33 50 01 है या किसी का अलग है 33 01 है तो ऐसे अलग लग सभी area के है तो उन सभी के वहां का लिखना है उसके बाद में है 10 number पर nationality यानि कि हम Indian है तो Indian लि यानि कि आप married हो या unmarried हो तो आप unmarried हो तो unmarried लिख दो उसके बाद में यहां पर पुछाए कि आप SCST से अगर belong करते हो तो अपना cast certificate लगाना है तो आप अपने अगर OVC में या general में हो तो अपनी cast लगा दो यहां पर अपना OVC है या ICST है जो भी है अपनी category वो लगान date यानि कि आपका जो project आता है उस यानि project के साथ में आपके interview के date है वो आती है कि इस date को आपका interview है तो उस date के दिन आपकी जो age है वो कितने year के हो जाती हूं आप वो लिखना है तो आप इसे के अंदर अब अब आता आगे metapron topic 15 नंबर में अपनी qualification देखे गाईज अपने प student के आती है जेयराफ के आती है वो आते BSC पे और agromat के आते है वो 12th pass पे कई बार LDC की भी बरती आती है जो की offline forum होता है उसके भी यानि 12th pass में ये बरती आती है तो उसमें आप सभी को क्या काम करना वो भी बता रहा हूं सबसे पहले क्या है कि subject पुछा आपका 10th class में all subject ल लगा दो उसमें जरूरी नहीं है कि आपके पास में जैसे agriculture वालों के पास में तो agriculture biology और chemistry तीनों सब्जेक्ट लगाएं तो इसा कोई जरूरी नहीं है आप सभी only agriculture लगा दो बेटर है अगर आपके पास में BSC है तो BSC लगा दो BSC agriculture अगर आपने MSC किया होटी कल्चर से अग BC I-T, राजस्तान वालों के लिए RC I-T computer diplomata जैसे अर्याना वालों के लगोता है। यूपी वालों के लिए लगा होता है तो उनका 36 घर वालों के लिए लगोता है तो आपना कमप्विटर का है, अगर मांगा है तो लगा इस चाहिन आपके पास में कोई other What cuánt लाएं तो उस के में हुई है तो आप उनकी सन है वो लगा देना है अब देखिए काफी मेता पुर्ण टोपिक ही आए कि डूरेशन ओफ कोर्स इन इयर यानि कि 10th क्लास करने में कितना टाइम लगा और बीएसी करने में कितना टाइम लगा तो अब यहाँ पे देखिए मेसी करने में कितना टाइम लगा तो यहाँ पर जैसे मैं ने अप ऊग्या किया करने 2 year हो गया तो टीघा two year का लगा सकते हो उसके बाद में maximum यहनि कि आपके आप पास में कितने नमबर मैं से कितने नंबर आए हैं जैसे 12 के अंदर कितने सबजेक्ट हो ठीट होते हैं चे सब जय क्क्वयकृ इस तरह से हमारा यह लास्ट वाला टोपिक रहा कि आपके परसेंटेज कितने हैं तो आपकी 55% है तो 55% लगा दो जैसे यहां पर मेरे मानलो 72% है उसके बाद में 12 में 73% है उसके बाद में BSC के लगा दो और MSC में इतने परसेंटेज मेरे है वो लगा दो अब बात करते हैं अगर हां तो yes पर क्रिटिक करना है यहां पर yes लिखा है अगर नहीं तो no फिर क्या इसमें बढ़ने की अगर नो है तो कोई जरूरत नहीं है अगर आपने नेट क्वालिफाई किया है तो किस में किया है ASRB NET CSIR NET UGC NET तो आप किस से किये हूँ या उसके बारे में बताना है और उसके बाद में आप सभी का बताना है कि आपका क्या किसी साब से वो इतना बताना है अगर आपने कहीं पे भी जोब की है पहले इस से पहले गोर्मेट जोब की है उसको रेटायर हो रखे हो उसके बारे में अगर भरना है या प्राइवेट की है तो उसके बारे में अ आइब है वो कर ले थी. तो यहांपी इतना सा करना है. अगर आपने कोई भी, जिसे महें हमने किशी वेराइटी को रिलिज किया या जिसे बुक लि मिखकी है तो उसका नाम है यहांपे लिख देना है. आपके बाद में यहाँ पर इतना लिखना होगा अब उसके बाद में बात करेंगे list of document attached यान कि attach आपके क्यों क्या क्या डोकुमेंट अटेच कर रहे हो तो सबसे पहले आपको क्या attach करना था 10th class यहाँ पर सबसे में तोपिक यह बता रहा हूं कि जो जो पहले लिखा हो जैसे 10th आता तो पहले 10th फिर 12th फिर BAC फिर MSC फिर आपके पास में RACID है और उसके बाद में क्या लिगाना है आपको कास्ट सर्टिफिकेट लगाना है फिर original residence है यान कि मूल निवास है वो आपका ल लगाना है और यहाँ पर अपने signature है वो लिख देने है इतना सा काम हो गया उसके बाद में क्या काम करें उस forum को scan कर लेना है और scan करके उस forum को यहां कि पॉलिफिन आती है जो जिस time forum बना होता है तो हम जिस जहां से scan करवाना होता है तो वहां से बोलके उसको पॉलिफिन को ले लेना और उस पर अपना जो address है जिस address पर बेज रहे हैं उस address को लगा देना है और यह यहां पर कई बार । दीडी बना भी होता है तो डीडी वह बनती है वह बनवा सकते हैं लेकिन project बेस पे आते हैं उन में ॥े-डी वाला काम नहीं होता तो आप बहेज सकते हो otherwise यहाँ सबसे पहले बात यह कि आपको भेज़ेंगे कैसे तो यहाँ पे Kota Agricultural University ने अभी हाल फिलाल में JRF, SRF और Field Assistant की Vacancies निकार रखिये तो उसका offline form है तो यहाँ पे address दिया है तो आप उस address भी offline form है वो भेजना होगा और यहाँ पे आप सभी का फिर inform कर दिया जाएगा कि आपको यानि inform नहीं किया जाए तो भी आपको पता होना चाहिए कि इस date को interview आपको वहाँ पे पहुंचना है और वही document लगाए हैं वही document वहाँ पे face to face लेके जाने है तो simple सा यही तरीका है अगर हमारी वीडियो पसंद है तो वीडियो को like कीजिए अगर आप सभी को कोई भी इससे related वीडियो चाहिए तो आप सभी comment कर देना और चैनल पे नहीं है तो चैनल को जुरूर subscribe करना ताकि latest वीडियो का notification मिलता रही धन्यवाद